इन पंद्रह प्रश्नों के माध्यम से जानते हैं कि नई शिक्षा नीति में क्या-क्या बदलाव हुए हैं। तो देखते हैं अब पहला प्रश्न, nep2020 नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है उसका पूरा नाम क्या है? तो उसका पूरा नाम है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, और इसको New Education Policy भी बोला जाता है, जिसका अर्थ है नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 अर्थात nep2020। अगला प्रश्न रहेगा हमारा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति कौन-कौन से वर्ष लागू की गई थी? तो पहली बार राष्ट्रीय शिक्षा नीति सन उन्नीस सौ अड़सठ में, दूसरी बार सन उन्नीस सौ छियासी और तीसरी बार राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में लागू की गई। इस प्रकार अड़सठ, छियासी और 2020 तीन बार कुल राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू की गई है। अगला क्वेश्चन है, nep2020 की घोषणा कितने वर्षों बाद की गई? तो यदि हम थर्ड वाली 2020 वाली राष्ट्रीय शिक्षा नीति में से पिछली दूसरी उन्नीस सौ छियासी वाली राष्ट्रीय शिक्षा नीति को माइनस करते हैं तो थर्टी फोर, चौंतीस वर्ष यहाँ पर हमें प्राप्त होते हैं, अर्थात चौंतीस वर्षों बाद nep2020 की घोषणा की गई थी। अगला क्वेश्चन, भारत में नई शिक्षा नीति 2020 को कैबिनेट की मंजूरी कब मिली? तो यहाँ पर 29 जुलाई 2020 को भारत में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की मंजूरी मिली। कुछ और प्रश्न आप नीचे भी देख सकते हैं। nep2020 के मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? वो is the chairman of drafting committee of NEP, अर्थात इसको बनाने वाले निर्माता। तो ये थे हमारे अंतरिक्ष वैज्ञानिक डॉक्टर कृष्णा स्वामी कस्तूरी रंगन जी, ये इस नीति के निर्माता कहलाते हैं। अगला परख क्या है वह आप स्क्रीन पर नीचे देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, एनईपी पर भारत सरकार द्वारा जीडीपी का कितना पैसा खर्च करने की बात कही है? तो भारत सरकार द्वारा यहाँ पर देश की जीडीपी का 6% हिस्सा नई शिक्षा नीति पर खर्च करने का फैसला लिया गया है।
अगला प्रश्न यहाँ पर रहेगा, nep2020 के अंतर्गत कितनी आयु वर्ग तक के बच्चों को शिक्षा के अधिकार कानून 2009 के अंतर्गत रखा गया है? तो 3 वर्ष से 18 वर्ष तक के बच्चों को इस कानून के अंतर्गत रखा गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, 3 से 18 वर्ष तक आयु वाले प्रत्येक बच्चे को गुणवत्तापूर्ण एवं समावेशी शिक्षा प्रदान करने का लक्ष्य किस वर्ष तक का रखा गया है? तो साल 2030 तक हर बच्चे के लिए शिक्षा सुनिश्चित की जाए। एनरोलमेंट को 100% लाने का लक्ष्य का रखा गया है। कोई भी बच्चा शाला त्यागी ना रहे और सभी साक्षर बने। nep2020 के अनुसार 5वीं कक्षा तक की शिक्षा किस भाषा में होगी? तो त्रिभाषा रूल को यहाँ पर लिया गया है, जो पिछली नीति में भी था। मातृभाषा, स्थानीय भाषा या क्षेत्रीय भाषा में ही 5वीं कक्षा तक की शिक्षा होगी। और यहाँ पर एआई भी उसमें सम्मिलित की जाएगी, जो कक्षा छठी से स्टार्ट होगी। nep2020 का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो nep2020 का मुख्य उद्देश्य है समग्र विकास, सभी छात्रों का समग्र विकास। इसका मतलब होता है creative thinking, critical thinking, decision making और प्रॉब्लम सॉल्वर होने चाहिए। यूथ और एडल्ट लिटरेसी 100% हो और भारत में शिक्षा प्रणाली को 21वीं सदी की आवश्यकताओं के अनुरूप बदलना, ये सब nep2020 के मुख्य उद्देश्य के रूप में लिए गए हैं। nep2020 के अनुसार इंटर्नशिप और कोडिंग व्यावसायिक पाठ्यक्रम किस कक्षा से शुरू की जाएंगे? तो यदि हम यहाँ पर इंटर्नशिप की बात करें तो कक्षा छठी से ही होगी। जैसे किसी की रुचि यदि चित्रकला में है तो वह पेंटर के पास जाकर इंटर्नशिप कर सकता है। इसी प्रकार किसी बच्चे की यदि कोडिंग करने की इच्छा है तो वह यहाँ पर व्यावसायिक पाठ्यक्रम या कोडिंग भी कक्षा छठी से ही सीख सकता है, जो उसके फ्यूचर में काम आएगी। अगला, डाइट की स्थापना कौन सी नीति के समय की गई थी? डाइट की स्थापना राष्ट्रीय शिक्षा नीति पिछली वाली 1986 के समय की गई थी, जिसका मतलब होता है डाइट का मतलब जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान। और यहाँ पर कुछ कार्य करते हैं जैसे शिक्षा में नवाचार के साथ साथ नव शिक्षकों को प्रशिक्षित करना, सेवारत शिक्षकों को समय समय पर शिक्षा के नवीन उद्देश्यों से परिचित कराना और क्रिया अनुसंधान तथा प्रायोगिक कार्य कराना डाइट का मुख्य उद्देश्य होता है।
तो यह उन्नीस सौ छियासी की नीति से ही लागू है और प्रत्येक ज़िले में लगभग एक डाइट होती ही है।
nep2020 को किस शिक्षा नीति की जगह पर लाया गया है? तो इसको पिछली शिक्षा नीति, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की जगह पर लाया गया है। और नीचे नई शिक्षा नीति का अंग्रेजी भाषा को पाँचवीं तक समाप्त कर दिया गया है। इसको अब केवल एक विषय के रूप में ही जाना जाएगा। यहाँ पर अंग्रेजी की अनिवार्यता नहीं रहेगी छोटी कक्षाओं में। सन 1986 में जो शिक्षा नीति लागू की गई थी उसमें संशोधन कब किया गया था? तो उसमें संशोधन हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। तो कभी-कभी हम यहाँ पर चार सन देखते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर शिक्षा नीति जो भारत में लागू गई वह चार बार हुई। वहाँ पर केवल तीन बार ही शिक्षा नीति लागू हुई है। केवल सन उन्नीस सौ बानवे में सन 1986 की शिक्षा नीति को संशोधित किया गया था। यह मुख्य बात हमें याद रखना है। अगला और अंतिम प्रश्न, nep2020 में पाठ्यचर्या की रूपरेखा का कौन सा पैटर्न लागू किया गया है? तो यहाँ पर यह रूपरेखा की संरचना है वह कुछ इस प्रकार है, पाँच, तीन, तीन और चार। तो हम आगे देखते हैं कि पाँच, तीन, तीन, चार New Education Policy में क्या है। तो जैसा कि हम स्क्रीन पर देख रहे हैं, पिछली नीति में दस प्लस टू का फार्मूला खत्म हो चुका है और nep2020 में पाँच तीन तीन चार का पैटर्न लागू है, जिसमें प्री प्राइमरी स्टेज
में तीन से आठ वर्ष के बच्चे।
जो तीन साल तक L K G, U K G, nursery और पहली दूसरी, इसी प्रकार तीसरी से पाँचवीं तक लेकर आठ से ग्यारह वर्ष तक के बच्चे, छठी से आठवीं तक के लेकर ग्यारह से चौदह वर्ष के और नौवीं से बारहवीं तक लेकर यहाँ पर चौदह से अठारह वर्ष तक के बच्चे चार साल तक रहेंगे। इस प्रकार इंग्लिश में भी हम इसको देख सकते हैं कि किस प्रकार पुरानी नीति और नई नीति थी। और इसको अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पर हम दी गई स्क्रीन पर पूरे पढ़ाई के ढांचे को देख सकते हैं कि दस प्लस टू को किस प्रकार पाँच तीन तीन चार में कन्वर्ट किया गया है। और अभी तक तीन नीति आई हैं, तो वहाँ पर कौन-कौन से सन में कौन-कौन से प्रधानमंत्री रहे थे वह शिक्षा नीति भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि नई शिक्षा नीति में स्किल्स पर फोकस किया गया है। साथ ही आकलन के लिए यहाँ पर एच पी सी कार्ड को लाया गया है, जिससे बच्चों का आकलन होगा और अब खराब नहीं होंगे। कॉलेज में भी साल हर साल कुछ न कुछ यहाँ पर मिलता रहेगा। इस प्रकार यह शिक्षा नीति बहुत ही अच्छी रहेगी। धन्यवाद।